प्यारे विद्यार्थियों, मैं अशोक कुमार छाछिया, सहायक आचार्य पॉलिटिकल साइंस एलबीएस राजकीय महाविद्यालय कोटपुतली में पदस्थापित हूँ। बच्चों, आज मैं आपको शीत युद्ध के बारे में बताऊंगा कि शीत युद्ध की होड़, हथि, शीत युद्ध से हथियारों की होड़ और हथियारों पर नियंत्रण, ये दोनों ही प्रतिक्रियाएं पैदा हुई। इन दोनों प्रतिक्रियाओं के क्या कारण थे? उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारे प्रदेश में कोरोना महामारी का दौर चल रहा है, जिसकी वजह से ये वीडियो वगैरह बना के हम बच्चों आप तक इनको भेजते हैं ताकि आप इस बीमारी से बचें, घर पे रहकर ही ये वीडियो देखें और इनसे लाभान्वित हों। तो इस कड़ी में मैं आपको बताता हूँ जो BA part third year का सेकंड पेपर है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध। शीत युद्ध से हथियारों की दौड़ और हथियारों पर नियंत्रण, ये दोनों ही प्रतिक्रियाएं पैदा हुई हैं। इन दोनों प्रक्रियाओं के क्या कारण थे? बच्चों, शीत युद्ध की शुरुआत द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात हुई। सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों में शस्त्रों की होड़ लगी हुई थी। मानव जाति परमाणु युद्ध के आतंक के साये से जीवन आतंक आतंक के साये में जीवन बिता रही थी। तीसरे विश्व युद्ध का खतरा दुनिया पर मंडरा रहा था। शीत युद्ध काल में शांतिपूर्ण प्रतिबद्धता का स्थान आक्रामक राजनीतिक सैनिक प्रतिद्वंद प्रतिद्वंदिता ने ले लिया। पुराने सैनिक अड्डों का विस्तार, नए सैनिक अड्डों की खोज, नए शस्त्रों की खोज, दूरगामी परियोजना, सेना दोनों ही की यही मनोस्थिति थी। इस तरह दोनों गुटों में हथियारों की होड़ निरंतर जारी थी। तो बच्चों, शीत युद्ध के समय में संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ दोनों ही हथियारों की दौड़ में लगे हुए थे। ज़्यादा से ज़्यादा हथियार अपने को प्राप्त करना, ज़्यादा से ज़्यादा सैन्य संगठन बनाना, तो इसके तंग और द्वितीय विश्व युद्ध के समय दो विश्व युद्ध हो चुका था और उसके बाद शीत युद्ध हो गया, तो विश्व तीसरे युद्ध की कगार पर खड़ा था। तो इससे बचने के लिए ये प्रयास किए जा रहे थे। हथियारों पर नियंत्रण से तात्पर्य है शीत युद्ध के वातावरण में दोनों गुटों में कभी भी प्रत्यक्ष युद्ध हो सकता था, इसलिए हथियारों पर नियंत्रण की मदद को दोनों गुटों ने महसूस किया। हथियारों की होड़ के दौरान ही हथियारों पर नियंत्रण की प्रक्रिया भी प्रारंभ हो गई। इस दिशा में विभिन्न वार्ताएं और संधियों पर हस्ताक्षर किए गए, जैसे सीमित परमाणु परीक्षण संधि L T B T, N परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी, सामरिक शस्त्र परिसीमन वार्ता फर्स्ट यानी साल्ट फर्स्ट, सामरिक अस्त्र परिसीमन वार्ता सेकंड यानी साल्ट सेकंड, सामरिक अस्त्र न्यूनीकरण संधि यानी स्टार्ट फर्स्ट, सामरिक अस्त्र न्यूनीकरण संधि यानी स्टार्ट सेकंड। तो इस तरह से द्वितीय विश्व युद्ध के काल में, द्वितीय विश्व के बाद यानी शीत युद्ध के काल में हथियारों पर नियंत्रण और इसके हथियारों के परिसीमन को मतलब हथियारों के नियंत्रण और हथियारों पर नियंत्रण दोनों ही कार्य किए गए थे। तो इस तरह से ये ज़रूरी था क्योंकि विश्व तीसरे युद्ध की समा, तीसरे युद्ध की शुरुआत की तरफ बढ़ रहा था तो ऐसे बात दौर में इन संधियों का होना ज़रूरी था, तभी विश्व युद्ध रुक सकता था। नेक्स्ट है बच्चों, महाशक्तियाँ छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंधन क्यों रखती थी? तीन कारण बताइए। तो इसमें बच्चों, महाशक्तियों के पास परमाणु हथियार तथा स्थायी सेना थी। छोटे देशों के अनेक मामलों जैसे आर्थिक और राजनीतिक मामलों में हमेशा महाशक्तियाँ हस्तक्षेप करती रही हैं तथा उनकी आवश्यकता भी करती रही हैं। छोटे देशों के साथ गठबंधन करने से उनकी सैन्य उस उनकी सदस्य साथी देशों की संख्या में बढ़ोतरी होगी, जिससे वे ज़्यादा देशों पर अपना वर्चस्व स्थापित कर सकें। महाशक्तियाँ महाशक्तियाँ निम्न कारणों से छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंधन रखती थी। पहला है, महाशक्तियाँ छोटे देशों को अपने अधिक अधिकार में लेकर उन स्थानों से सेना का संचालन कर सकती थी, युद्ध सामग्री तथा युद्ध सामग्री संग्रहण कर सकती थी। दूसरा, महाशक्तियाँ अपने सैन्य गठबंधन देशों, छोटे देशों के साथ जासूसी करने के लिए भी करती थी। तीसरा, महाशक्तियाँ छोटे देशों से तेल तथा खनिज जैसे मुख्य संसाधनों को प्राप्त करने के लिए भी उनके साथ सैन्य गठबंधन करती थी। तो इस तरह से बच्चों देखा कि छोटे देशों के साथ महाशक्तियाँ किस तरह से गठबंधन करती थी और क्यों करती थी। इसके मैंने आपको तीन कारण बताए हैं। तो आज का बच्चों वीडियो ये दो टॉपिक आज यहीं ख़त्म होते हैं। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम कल। धन्यवाद।